नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education hub में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Gratuity के बारे में। Gratuity की पूरी जानकारी मैं आपको इस एक वीडियो में देने वाली हूँ कि Gratuity का क्या मतलब होता है, Gratuity के लिए क्या एप्लीकेबिलिटी होती है, कौन एलिजिबल होता है एंड Gratuity की calculation आपको कैसे करनी है। ये सारी चीज़ें आपको मैं स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं पूरी जानकारी अबाउट Gratuity। Gratuity क्या होता है? Gratuity नाम सुनते ही आपके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस अराइज हो गए होंगे, जिनको थोड़ी बहुत नॉलेज होगी अबाउट Gratuity, तो उनके माइंड में काफ़ी सारे क्वेश्चंस अराइज हो गए होंगे। जैसे कि मुझे भी जब इसके बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज थी तो मेरे माइंड में भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस अराइज हो गए थे कि Gratuity का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है, Gratuity कब मिलता है, Gratuity किसे मिलता है एंड Gratuity कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इसके क्या टर्म एंड कंडीशंस होते हैं। ये सारे क्वेश्चन मेरे माइंड में भी अराइज हो गए थे। तो मैंने इसे जानने की कोशिश की, अपने अराउंड पीपल से मैंने पूछा कि Gratuity क्या होता है, एवरीथिंग अबाउट Gratuity। तो कुछ लोगों ने करेक्ट आंसर दिया, कुछ लोगों को जितना पता था उन्होंने अपने अकॉर्डिंगली आंसर दिया। तो काफ़ी सारे लोगों से पूछने के बाद मैं कंफ्यूज हो गई कि एक्चुअल में Gratuity कहते किसे हैं एंड Gratuity की टर्म एंड कंडीशंस क्या होती हैं, एवरीथिंग अबाउट Gratuity। बट अब मुझे पता है कि Gratuity किसे कहते हैं, इसके टर्म एंड कंडीशंस क्या होते हैं, calculation कैसे की जाती है, इसका मीनिंग क्या है, each and everything about Gratuity। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी, तो मैंने सोचा कि ये सारी इन्फॉर्मेशन मुझे आप लोग के साथ शेयर करना चाहिए, सो दैट अगर जिसे थोड़ी बहुत नॉलेज है अबाउट Gratuity तो वो कंफ्यूज ना हो एंड क्लियरली सिंपली समझ सके कि Gratuity किसे कहते हैं, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इसके क्या टर्म एंड कंडीशंस है, किसे मिलता है, कब मिलता है, each and everything about Gratuity। तो आज के इस वीडियो में वन टू वन हम डिस्कस करेंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि Gratuity कहते किसे हैं,
Gratuity का क्या मतलब है, what is Gratuity। Gratuity calculation, जब कोई कर्मचारी किसी कंपनी में पाँच साल फाइव इयर्स की सेवा पूरी कर लेता है, उसके बाद वह कंपनी को छोड़ता है, तो कंपनी उसे एप्रिसिएशन के तौर पे जो रकम देती है उसको Gratuity कहा जाता है। Gratuity calculation, Gratuity वह रकम होती है जो कंपनी छोड़ने के बाद आपको कंपनी द्वारा दी जाती है। यानी कि अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करते हैं, फाइव इयर्स की जो सर्विस है उसको आप विदाउट ब्रेकिंग कंप्लीट कर लेते हैं, तो एम्प्लॉयर यानी कि जो कंपनी होती है वो अपने एम्प्लॉयज़ को Gratuity देती है, इसी को हम Gratuity कहते हैं।
आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Gratuity के payment of gratuity act 1972 के बारे में। अगर आप चाहें तो इस एक्ट को स्टडी भी कर सकते हैं। आपको सर्च करना है payment of gratuity act 1972। ये एक्ट ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा है। इसमें टोटल 15 सेक्शन है। अगर आप चाहें तो इसको स्टडी कर सकते हैं। वैसे मैं ट्राई करूँगी कि इस वीडियो में मैं आपको इस एक्ट का एसेंस बता सकूँ। तो देखिए, इस एक्ट को क्यों लेके आया गया था इंडिया में। ये जो एक्ट है ये ऑल ओवर इंडिया में वर्क करता है। इस एक्ट में जो ऑर्गेनाइजेशन, जो कंपनीज कवर होती हैं, अगर उन कंपनीज में आप इंडिया के किसी भी स्टेट में वर्क करते हैं तो आप Gratuity के लिए एलिजिबल हैं और उसमें जो टाइम फ्रेम है अगर आप उसको कंप्लीट करते हैं तो आप Gratuity के लिए एलिजिबल हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे आने वाले वीडियोस में बताऊंगी। इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं payment of gratuity act 1972 के बारे में। इसको क्यों लाया गया था इंडिया में। देखिए, पहले क्या होता था, यहाँ पे मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि मैं जो बुक्स के लैंग्वेज के साथ नहीं चलूँगी, मैं यहाँ पे ईजी लैंग्वेज में एज ए स्टोरी आपको इस एक्ट को एक्सप्लेन करूँगी सो that आप इजीली इस एक्ट से रिलेट कर पाएँ। तो इस एक्ट को इंडिया में क्यों लेके आया गया था, पहले ये हम जान लेते हैं। तो देखिए, पहले क्या होता था कि पहले जो कंपनीज होती थी, जो ऑर्गेनाइजेशंस होते थे, उसमें कोई भी व्यक्ति काम करता था तो अपनी पूरी लाइफ स्पेंड कर देता था एक सिंगल कंपनी में। एंड उस सिंगल कंपनी में पूरी लाइफ स्पेंड करने के बाद कई एम्प्लॉयर्स होते थे जो उनको एप्रिसिएशन के तौर पे एक लमसम अमाउंट देते थे, जिसको हम Gratuity कहते हैं। एंड कुछ एम्प्लॉयर्स अपने एम्प्लॉय को वो अमाउंट नहीं देते थे, क्योंकि हर इंसान एक जैसा नहीं होता है, हर एम्प्लॉयर एक जैसा नहीं होता है। कुछ अच्छे एम्प्लॉयर्स थे जो अपने एम्प्लॉयज़ को ये अमाउंट देते थे, क्योंकि उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी एक कंपनी में, एक ऑर्गेनाइजेशन में स्पेंड कर दी। तो देखिए, कुछ एम्प्लॉयर्स अच्छे होते थे, वो अपने एम्प्लॉयज़ को ये अमाउंट, लमसम अमाउंट देते थे, जिसको हम Gratuity कहते हैं। एंड कुछ एम्प्लॉयर्स अपने एम्प्लॉयज़ को ये अमाउंट नहीं देते थे। कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होती रहती थी, तो इन प्रॉब्लम्स को देखते हुए इस एक्ट को लाया गया, payment of gratuity act 1972। इस एक्ट में कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए गए कि इतने टाइम तक अगर आप इस ऑर्गेनाइजेशन में काम करेंगे तो आप Gratuity के लिए एलिजिबल हैं, किसे Gratuity देना है, कौन एलिजिबल है, ये सारी चीज़ें इस एक्ट में बताई गई हैं। सारे rules and regulations, term and conditions इसमें मेंशन हैं। तो हम वन टू वन इस सारे टर्म्स एंड कंडीशंस को देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। एंड ये जो एक्ट है payment of gratuity act 1972 को हम डिटेल में देख लेते हैं सो that आप इससे रिलेट कर पाएँ कि इस एक्ट में क्या मेंशन है। अगर आप चाहें तो इसको स्टडी कर सकते हैं। आपको सर्च करना है payment of gratuity act 1972 and ये काफ़ी बड़ा नहीं है, इसमें टोटल 15 सेक्शन है, आप इसको स्टडी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम डिस्कशन को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि इस एक्ट में क्या-क्या मेंशन किया गया है एंड क्या-क्या इसके मेन पॉइंट हैं।
What is payment of gratuity act 1972? तो यहाँ पे इन शॉर्ट में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ कि payment of gratuity act 1972 क्या है। Payment of gratuity act 1972 was enacted by the Ministry of Labour and Employment on twenty first of August 1972। तो ये जो एक्ट है वो इनेक्टेड हुआ था Ministry of Labour and Employment twenty first of August 1972। Further it was in force from 16 September 1972 and ये इनफोर्स में आया 16 September 1972। According to the payment of gratuity act 1972, an employees is eligible to receive gratuity amount. According to this act जो एम्प्लॉयज़ है वो एलिजिबल है gratuity अमाउंट को रिसीव करने के लिए। इसमें जो टर्म एंड कंडीशंस, जो रूल एंड रेगुलेशंस हैं, अगर वो उसको फुलफिल करते हैं तो यहाँ देखिए मेंशन है if he she has rendered ongoing work for not at least 5 years towards an organisation. अगर कोई एम्प्लॉय किसी ऑर्गेनाइजेशन में 5 इयर्स तक विदाउट डिसकंटिन्यू सर्विस वर्क करता है तो वो एलिजिबल है gratuity रिसीव करने के लिए इस एक्ट के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है the gratuity becomes due to an employees on his superannuation. Superannuation means होता है अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में अपनी रिटायरमेंट की एज तक वर्क करते हैं उसी को हम सुपर एनुएशन कहते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट इसमें देखिए है, अगर सुपर एनुएशन तक है। सेकेंड है ऑन हिज रिटायरमेंट और रेजिग्नेशन, अगर आप अपने रिटायरमेंट की एज तक या फिर रेजिग्नेशन तक वर्क करते हैं। थर्ड पॉइंट है on the rule of gratuity act suggest that an employers has to arrange to pay the amount of gratuity within 30 days from the date gratuity becomes payable to the person. तो यहाँ पे देखिए कुछ, अ, कंडीशंस मेंशन है। The gratuity become due to employees on his, अगर सुपर एनुएशन तक, अगर रिटायरमेंट हो गए हैं, रेजिग्नेशन दे दिया है आपने, आप gratuity के लिए एलिजिबल हैं। एंड यहाँ पे जो gratuity अमाउंट मिलने का टाइम फ्रेम मेंशन किया गया है, जब आपका gratuity अमाउंट बनेगा उस डेट के बाद आपको विद इन 30 डेज एम्प्लॉयर को जो gratuity अमाउंट है वो रिलीज करनी होगी। The payment of gratuity act 1972 applicability of act. तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं एप्लीकेबिलिटी ऑफ gratuity एक्ट किस किस पे एप्लीकेबल होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे सर्टन स्पेसिफाइड स्टैब्लिशमेंट, यानी कि कुछ सर्टन स्टैब्लिशमेंट है जिसपे कि ये एक्ट एप्लीकेबल होता है। सारी इस्टेब्लिशमेंट एंड सारे ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जिसपे कि ये एक्ट अप्लाई होता है। तो यहाँ पे आप नीचे टेबल में देखेंगे सबसे पहला जो पॉइंट है वो है एवरी फैक्ट्री। अब आपके माइंड में आ रहा होगा फैक्ट्री मीन्स सारी फैक्ट्रीज, तो यहाँ पे सारी फैक्ट्रीज इंक्लूड नहीं की गई हैं। फैक्ट्री जहाँ पे कि 10 से कम एम्प्लॉयज़ वर्क करते हैं उसे फैक्ट्री की कैटेगरी में इंक्लूड नहीं किया जाता है। ऐसी फैक्ट्री जहाँ पे 10 एम्प्लॉयज़ या फिर 10 से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ वर्क करते हैं उसी को फैक्ट्री माना जाता है। तो ऐसी फैक्ट्री जहाँ पे कि 10 एम्प्लॉयज़ या फिर 10 से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ वर्क करते हैं, ऐसी फैक्ट्रीज़ के अंडर में ये एक्ट एप्लीकेबल होता है। सेकेंड है माइन, माइन को भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। एंड थर्ड पॉइंट है ऑयल फील्ड कंपनीज, यानी कि जो ऑयल की कंपनी होती हैं, जो ऑयल प्रोड्यूस करती हैं, एंड ऐसी किसी कंपनी में आप वर्क करते हैं जहाँ पे कि ऑयल का उत्पादन किया जाता है, तो ऐसी कंपनी भी इस एक्ट के अंडर में आती हैं। प्लांटेशन यानी कि प्लांट बेस्ड कंपनीज जो होती हैं, तो सारी प्लांट बेस्ड कंपनीज को यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया है। सारी प्लांट बेस्ड कंपनी पे ये एक्ट एप्लीकेबल नहीं होगा। कॉफ़ी की अगर कंपनी है, किसी कॉफ़ी कंपनी में आप वर्क करते हैं, शुगर कंपनी में वर्क करते हैं, टोबैको कंपनी में वर्क करते हैं, तो इसके ऊपर ये एक्ट अप्लाई होता है। नेक्स्ट है पोर्ट, तो पोर्ट पे भी ये एक्ट अप्लाई होता है। हर पोर्ट पे ये एक्ट अप्लाई नहीं होता है, जो मेजर पोर्ट्स होते हैं उस पे ये एक्ट अप्लाई होता है। और ऐसे किसी मेजर पोर्ट पे आप वर्किंग करते हैं तो ये एक्ट उसके ऊपर अप्लाई होता है। रेलवे कंपनी पे भी अप्लाई होता है। नेक्स्ट है देखिए शॉप और इस्टेब्लिशमेंट। अब यहाँ देखिए शॉप मीन्स हर शॉप पे ये एक्ट एप्लीकेबल नहीं होता है। टेन और मोर एम्प्लॉयज़ आर एम्प्लॉयड और वेयर एम्प्लॉयड और any day of the preceding twelve month. ऐसा कोई शॉप जहाँ पे दस एम्प्लॉय वर्क करते हैं या फिर दस से ज़्यादा एम्प्लॉय वर्क करते हैं, उसी शॉप पे ये एक्ट एप्लीकेबल होगा। अगर कोई ऐसा शॉप है जहाँ पे एक दिन में भी दस या फिर दस से ज़्यादा एम्प्लॉय कर्मचारी वर्क करते हैं तो भी ये एक्ट उसके ऊपर अप्लाई होगा। तो हर शॉप पे ये एक्ट अप्लाई नहीं होगा। नेक्स्ट है नोटिफाइड इस्टेब्लिशमेंट। गवर्नमेंट ने कुछ नोटिफाइड इस्टेब्लिशमेंट किए हैं, सच अदर इस्टेब्लिशमेंट और class of establishment in which ten or more employees are employed or were employed or any day of preceding twelve month as the central government may by notification specify in this behalf. तो कुछ गवर्नमेंट ने नोटिफाइड किया है एस्टेब्लिशमेंट को, यहाँ पे भी वो रूल लागू होता है, वहाँ पे भी दस या फिर दस से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ वर्क करने चाहिए तभी वहाँ पे ये एक्ट इम्प्लीमेंट होगा। तो हमने यहाँ पे कैटेगरी वाइज देखा कि किन किन कंपनीज पे एंड किन किन शॉप्स पे नोटिफाइड इस्टेब्लिशमेंट पे ये एक्ट अप्लाई होगा। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ क्या Gratuity के लिए हर एम्प्लॉय, जो भी एम्प्लॉय वर्क करता है कंपनी में, हर एम्प्लॉय एलिजिबल है, तो ऐसा नहीं है। हम यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं एंड मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन-कौन से एम्प्लॉय एंड कौन-कौन सी कंडीशंस में आप इस एक्ट के अंडर में कवर होते हैं, वो आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं सुपर एनुएशन। अब सुपर एनुएशन का मतलब क्या है? अगर कोई व्यक्ति किसी ऑर्गेनाइजेशन में यानी कि किसी संस्था में अपने रिटायरमेंट की एज तक वर्क करता है, उसको हम सुपर एनुएशन कहते हैं। यानी कि रिटायरमेंट की एज तक अगर आप वर्क करते हैं तो आप कवर होते हैं अंडर Gratuity एक्ट में। एंड सेकेंड है रिटायरमेंट फ्रॉम जॉब। अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में अपने रिटायरमेंट की एज तक या फिर आप रिटायर्ड हो चुके हैं एंड उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़े हैं एंड काम कर रहे हैं, तो भी आप इस एक्ट में फॉल होते हैं, आप इस एक्ट के अंडर में कवर होते हैं। एंड थर्ड पॉइंट है रेजिग्नेशन। सपोज कीजिए आप किसी संस्था या फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं। यहाँ पे देखिए इस एक्ट में टाइम फ्रेम मेंशन किया गया है। Gratuity के एलिजिबिलिटी के लिए आपको किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी भी संस्था में मिनिमम फाइव इयर्स वर्क करना चाहिए, तभी आप एलिजिबल होंगे Gratuity के लिए। तो अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में फाइव इयर्स तक वर्क करते हैं, कंटिन्यू विदाउट ब्रेकिंग सर्विस आपको करना है एंड फाइव इयर्स तक आप कंटिन्यू विदाउट ब्रेकिंग सर्विस देते हैं उस ऑर्गेनाइजेशन को, एंड उसके बाद किसी भी रीज़न से, किसी भी वजह से आपको रेजिग्नेशन देना पड़ता है, फिर भी आप इस एक्ट में कवर होते हैं, फिर भी आप एलिजिबल हैं, आपको Gratuity मिलेगी। फोर्थ पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं डाई और डिसेबल ड्यू टू सिकनेस और एक्सीडेंट। यहाँ पे देखिए टाइम फ्रेम सबसे मेन है, आपको सेम ऑर्गेनाइजेशन में फाइव इयर्स वर्क करना है विदाउट डिसकंटिन्यू योर सर्विस। आपको फाइव इयर्स वर्क करना है एंड उस केस में देखिए अगर आप डाइड हो जाते हैं या फिर आपको डिसेबिलिटी की वजह से, सिकनेस की वजह से आ, किसी एक्सीडेंट हो जाता है, उस वजह से आपकी मृत्यु हो जाती है, तब भी आप Gratuity के अंडर में कवर होंगे, तब भी आपको Gratuity मिलेगी एंड आप इस एक्ट के अंडर में कवर होंगे। चलिए यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं सो that यहाँ पे जो भी पॉइंट्स मैंने मेंशन किए हैं आप उसको नोट कर सकें।
Who is covered under Gratuity Act 1972? कौन कौन कवर्ड होता है अंडर Gratuity एक्ट 1972? सबसे पहला पॉइंट है employees who are eligible for superannuation. Superannuation का मतलब है कोई व्यक्ति किसी संस्था में अपनी रिटायरमेंट की एज तक वर्क करता है तो वो इसके अंडर में कवर होता है, इसी को हम सुपर एनुएशन कहते हैं।
सेकेंड पॉइंट है employees who are retired from the job. कोई ऐसा एम्प्लॉय किसी एक संस्था में अपने रिटायरमेंट की एज तक वर्क करता है और वो रिटायर्ड हो जाता है अपने जॉब से, तो वो भी इसमें कवर्ड होता है। थर्ड पॉइंट है individual who have resign from the job after continue employment with the organisation for five years. कोई ऐसा व्यक्ति जो किसी एक संस्था में फाइव इयर्स तक वर्क करता है एंड फाइव इयर्स वर्क करने के बाद वो जॉब से रिजिग्नेशन दे देता है, रिज़ाइन कर देता है, तो वो भी इसमें कवर्ड होता है अंडर Gratuity एक्ट 1972 के। फोर्थ पॉइंट है gratuity is also earn when a person is died और becomes disable due to accident और सिकनेस। अगर कोई पर्सन डाइड हो जाता है ड्यू टू एक्सीडेंट और सिकनेस तो वो भी इसके अंडर में कवर्ड होता है। इसमें जो टाइम फ्रेम है वो मेन है। अगर आपने टाइम फ्रेम यानी कि five years service continue complete कर ली है तो आप इस एक्ट में कवर्ड होंगे। चलिए देख लेते हैं कि अंडर Gratuity एक्ट 1972 आपको कैसे Gratuity की calculation करनी है। यहाँ पे मैंने डिटेल प्रिपेयर किया है आपको एक्सप्लेन करने के लिए। सबसे पहले देख लेते हैं Gratuity का लिमिट क्या होता है। तो इसका लिमिट है ट्वेंटी लाख। ट्वेंटी लाख रुपीज़ तक आप Gratuity ले सकते हैं, ये इसका लिमिट है। Gratuity का जो फॉर्मूला है उसको यहाँ पे देख लेते हैं। Fifteen multiply last drawn basic salary multiply करना है year of service in a company divided twenty six. अब यहाँ पे फिफ्टीन से क्या मतलब है, पूरे ईयर में आपको फिफ्टीन डेज की Gratuity पे की जाती है, तो इसीलिए फॉर्मूला कुछ इस टाइप से बना हुआ है। Fifteen multiply last draw basic salary. अब यहाँ पे लास्ट ड्रॉ बेसिक salary क्या है, सपोज कीजिए आप किसी कंपनी में 2010 में वर्क करते थे, तब आपकी salary टेन थाउजेंड थी। अब जब आप कंपनी को छोड़ते हैं या फिर रिटायर्ड हो जाते हैं और जब आप Gratuity के लिए क्लेम करते हैं या फिर Gratuity लेते हैं तो उस टाइम आपकी लास्ट salary क्या होती है, उस बेस पे आपका Gratuity कैलकुलेट होता है। तो सपोज कीजिए आपने कंपनी 2010 में ज्वाइन की, जब आपकी salary टेन थाउजेंड थी एंड अब जो लास्ट में आप salary ले रहे हैं उस बेस पे आपका Gratuity कैलकुलेट होता है। ईयर ऑफ सर्विसेज यानी कि आपको पता है Gratuity के लिए एक टाइम फ्रेम होता है, पाँच या फिर पाँच साल से ज़्यादा अगर आपने किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क किया है तभी आप एलिजिबल होते हैं Gratuity के लिए। तो यहाँ पे मोर देन फाइव इयर्स के बाद जितनी भी आपने सर्विसेज किसी कंपनी में की है उस पीरियड को कैलकुलेट किया जाएगा एंड ट्वेंटी सिक्स से मल्टीप्लाई किया जाएगा। अब ट्वेंटी सिक्स क्या है, तो देखिए मंथ में थर्टी या फिर थर्टी वन डेज होते हैं, जिसमें कि फोर वीक आते हैं, फोर संडे आते हैं। तो यहाँ पे फोर संडे को कंसीडर नहीं किया गया है, इसीलिए थर्टी में से फोर माइनस करके ट्वेंटी सिक्स डेज जो वर्किंग होते हैं उसको कैलकुलेट किया गया है। तो इस टाइप से फॉर्मूला है Gratuity को कैलकुलेट करने का। इस टाइप से इस फॉर्मूला को फॉलो करते हुए आपको Gratuity को कैलकुलेट करना है। अब यहाँ देखिए नीचे सर्विस ईयर calculation, आपको जो सर्विस ईयर है वो कैसे calculation करनी है कि कितना साल आपने कंपनी में वर्क किया है, कैसे आप ये जानेंगे एंड कैसे आप इसको कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे ये भी कंक्लूजन में क्लियर कर देती हूँ कि कैसे आपको सर्विस ईयर कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे टू इयर्स लिए हुए हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं सिक्स ईयर सेवन मंथ, यानी कि अगर आप किसी कंपनी में without breaking service six year seven month work करते हैं तो वहाँ पे इसको कंसिडर किया जाएगा सेवन ईयर। ईयर की calculation आपको ऐसे करनी है, सपोज कीजिए आपने सिक्स ईयर वर्क किया, सेवन मंथ किया, तो उसको as a seven year consider किया जाएगा। यहाँ पे सेवन मंथ है, मंथ देखिए अगर मोर देन फाइव मंथ अगर आप वर्क करते हैं तो उसको as a one year consider किया जाता है। तो यहाँ पे सिक्स ईयर सेवन मंथ है, सेवन मंथ यानी कि वन ईयर यहाँ पे कंसिडर किया जाएगा, इसलिए सेवन ईयर्स हो गया। नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लीजिए, सिक्स ईयर फाइव मंथ, यानी कि फाइव मंथ है तो इसीलिए हम इसको सिक्स ईयर कंसिडर करेंगे, क्योंकि अगर मोर देन फाइव मंथ होता तो उसको as a one year consider किया जाता, बट यहाँ पे फाइव मंथ है, सिक्स ईयर फाइव मंथ है, इसीलिए हम इसको माइनस कर देंगे जो फाइव मंथ है और यहाँ पे हम सिक्स ईयर को कंसिडर करेंगे। इस टाइप से आपको सर्विस ईयर calculation करना है। सपोज कीजिए आपने ten year two month work किया है तो यहाँ पे टेन ईयर ही कंसिडर किया जाएगा। एंड अगर आपने टेन ईयर सिक्स मंथ या फिर सेवन मंथ या फिर एट मंथ वर्क किया है तो वहाँ पे आपका इलेवन ईयर सर्विस calculation किया जाएगा। तो इस टाइप से आपको अपने सर्विस की calculation करनी है। जैसे मैंने अभी आपको कुछ एग्जांपल्स दे के बताया है, इस टाइप से आप इजीली अपने सर्विस की ईयर calculation कर सकते हैं। अब उसके बाद जो नेक्स्ट है वो देख लेते हैं, लास्ट ड्रॉ salary. तो लास्ट ड्रॉ salary मैंने आपको यहाँ पे बताया, इसमें क्या-क्या इंक्लूड किया जाता है, basic plus DA, only basic salary and जो डियरनेस अलाउंसेस आपको मिलते हैं वही आपको as a last drawn basic salary माना जाएगा। Salary में आपको H R A, conveyance, other allowances भी मिलते हैं, इन सारे को आपको ऐड नहीं करना है। सिर्फ आपकी जो बेसिक salary है प्लस जो डियरनेस अलाउंसेस मिलता है, इन्हीं दो को आपको last draw salary as a consider करना है।
अब चलिए कुछ एग्जाम्पल के तौर पे हम देख लेते हैं कि कैसे आपको Gratuity calculation करना है। तो आप यहाँ पे नेक्स्ट में एक शीट देख सकते हैं, मैंने शीट रखी हुई है, प्रिपेयर की है सो that मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकूँ। अब यहाँ देखिए आपको salary शीट शो हो रही है जिसमें कि आपको कॉलम शो हो रहा है, एम्प्लॉयज़ के नेम आपको शो होंगे, जो बेसिक इनकी salary है वो, डियरनेस अलाउंसेस इनको जो मिलते हैं वो, एंड यहाँ पे उसके नेक्स्ट में आपको टोटल शो होगा। उसके बाद देखिए जो सर्विस ईयर है वो शो होगी एंड Gratuity calculation मैंने यहाँ पे किया है। ये आपको एक कंप्लीट शीट मैंने यहाँ पे प्रेजेंट की है। अब यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप हम डिस्कस करेंगे वन टू वन पॉइंट को। सबसे पहले जो एम्प्लॉय हैं आंसू, इनकी जो बेसिक salary है फिफ्टीन थाउजेंड है, प्लस इनको जो डियरनेस अलाउंसेस मिलता है वन थाउजेंड मिलता है। तो दोनों को प्लस करने के बाद फिफ्टीन एंड वन को प्लस करने के बाद इनकी जो टोटल बेसिक salary हुई सिक्सटीन थाउजेंड हुई। यहाँ शीट में मैंने फॉर्मूला भी लगाया हुआ है, आप फॉर्मूला देख सकते हैं बेसिक प्लस डीए। तो इस टाइप से इस फॉर्मूला को अप्लाई करके मैंने ड्रैग कर दिया है। आदि की जो बेसिक salary है ट्वेंटी थाउजेंड है एंड डियरनेस अलाउंसेस जो है वो वन थाउजेंड है, तो इसकी मिला के ट्वेंटी टू हो गई। इसी टाइप से आप शिव की देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड salary है and fifteen hundred dearness allowances है, twenty six thousand five hundred इनकी टोटल salary हो गई जिसपे हम Gratuity calculate करेंगे। इसी टाइप से आप काव्या की देख सकते हैं। तो ये जो टोटल आपको salary शो हो रही है इसी पे हमें Gratuity को कैलकुलेट करना है एंड इसमें हमें सिर्फ basic and dearness allowances add करना है। जो HRA होता है, कन्वेंस होते हैं एंड अदर अलाउंसेस होते हैं, वो हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ देखिए आंसू की जो सर्विस ईयर है सिक्स ईयर है, आदि की सेवन ईयर है, शिव की एट ईयर है एंड काव्या की टेन ईयर है सर्विस। तो इसके अकॉर्डिंग हमारे पास बेसिक salary भी है एंड ईयर सर्विस भी है। अब हमें क्या करना है, सिंपली इसके ऊपर फॉर्मूला अप्लाई करके जो यहाँ पे फॉर्मूला मैंने मेंशन किया हुआ है उसको हम अप्लाई करेंगे एंड सिंपली हमें Gratuity यहाँ पे कैलकुलेट कर लेनी है। तो यहाँ देखिए हमें क्या करना है, टोटल जो हमने salary निकाली है, अब यहाँ पे मैं फॉर्मूला कैसे लगाना है वो आपको यहाँ पे बता रही हूँ। तो चलिए यहाँ पे हम जो Gratuity calculation वाला कॉलम है उस पर मैं आपको शो करती हूँ कि मैंने कैसे फॉर्मूला अप्लाई किया हुआ है। तो यहीं पे कर्सर ले जाके मैं एफ टू प्रेस कर देती हूँ सो that मैं आपको फॉर्मूला शो कर सकूँ। तो यहाँ आप फॉर्मूला देख सकते हैं, यहाँ पे जो फॉर्मूला मैंने यहाँ मेंशन किया है सेम फॉर्मूला को मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है। फिफ्टीन को मैंने मल्टीप्लाई किया है, देखिए यहाँ पे आपको शो हो रहा है फिफ्टीन, तो फिफ्टीन को हमने मल्टीप्लाई किया है जो लास्ट ड्रॉन salary है। तो यहाँ पे जो आशु है इनकी लास्ट ड्रॉन salary है बेसिक प्लस डीए को मिला के सिक्सटीन थाउजेंड। तो यहाँ पे सिक्सटीन थाउजेंड को हमने मल्टीप्लाई कर दिया है सर्विस ईयर से, जो ईयर सर्विस है, यहाँ देखिए जो हमने सर्विस किया है सिक्स ईयर, उसके बाद हमने डिवाइड किया है ट्वेंटी सिक्स जो तो जो फॉर्मूला है उसको सिंपली आपको अप्लाई करना है, फॉलो करना है। फिफ्टीन डेज़ को आपको मल्टीप्लाई करना है लास्ट ड्रॉन salary से, फिर आप मल्टीप्लाई करेंगे अपने सर्विस ईयर से, डिवाइड ट्वेंटी सिक्स से। एंड मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करके आपको शो करती हूँ जो आंसू की Gratuity बनी है fifty five thousand three eighty four point sixty two. इसी फॉर्मूले को आपको ड्रैग कर लेना है अपने salary शीट में एंड जितने एम्प्लॉयज़ हैं सबकी Gratuity सिंपली कैलकुलेट हो जाएगी। इसी टाइप से देखिए जो नेक्स्ट एम्प्लॉय है उनका मैं फॉर्मूला आपको शो करती हूँ। फॉर्मूला सेम है, फिफ्टीन डेज़ को आपको लास्ट ड्रॉन salary से मल्टीप्लाई करना है ईयर ऑफ सर्विस से एंड डिवाइड आपको ट्वेंटी सिक्स से कर देना है। इसी टाइप से देखिए शिव की जो Gratuity बनी है one lakh twenty two thousand and जो काव्या है उनकी Gratuity बनी है one lakh eighty four thousand. इस टाइप से इस फॉर्मूला को फॉलो करते हुए आप सिंपली Gratuity को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए क्विक रिवाइज कर लेते हैं। आपको देखिए जो Gratuity की लिमिट है ट्वेंटी लाख रुपीज़ है एंड जो Gratuity का फॉर्मूला है fifteen multiply last drawn salary multiply year service divide twenty six करना है। एंड सर्विस ईयर को आपको कैसे कैलकुलेट करना है, अगर सिक्स ईयर सेवन मंथ है तो as a seven years consider करेंगे and six year five month है तो एज ए सिक्स ईयर कंसिडर। और जो लास्ट ड्रॉन salary है बेसिक प्लस डियरनेस अलाउंसेस जो है वो आपको करना है। एंड यहाँ पे salary शीट के थ्रू मैंने आपको बता दिया कि कैसे आपको calculation करनी है। इस टाइप से आप मल्टीपल एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। आप इस टाइप से किसी भी टाइप की जो salary फिगर है उसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपके पास ईयर सर्विस प्रॉपर है तो इस टाइप से आप Gratuity को कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub। आपको वहाँ प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो डेफिनेटली प्लेलिस्ट को वॉच कीजिएगा। Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड मैं मैक्सिमम टू मैक्सिमम वीडियोस को कवर करने की कोशिश कर रही हूँ एंड मैं ट्राई करूँगी जो ये मैं कोशिश कर रही हूँ इसको मैं कंटिन्यू इन फ्यूचर में कर सकूँ, बट आप सभी लोग के सपोर्ट के बिना ये पॉसिबल नहीं है। तो मुझे सपोर्ट कीजिए, वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। I wish ये जो मैंने payment of Gratuity act 1972 आप लोग के साथ डिस्कस किया है आपको समझ में आया होगा एंड हम इसे कंटिन्यू करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you and keep watching my videos. Description box को चेकआउट करना ना भूलिएगा। अगर।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा। वहाँ मैं Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको वहाँ प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा।